पूरा जो लोक सिस्टम राता है उसी को चेंज कराना पड़ाइगा और भाई सहाब इसका लूक विदावड मोडगाड जो इसका टायर पीछी की तरफ दिखता है ना एक दम काफी संदार लगता है पीछे से तो गाइस अपनी बाइक की थर सरफ सिंग हो चुकी थी 8200 पे अभी हम चल चुके हैं 10300 मतला मोटा मोटी 2000 किलिमेटर चले हैं एंड मेरा जो चैन है उस तेम पूरा टाइट था बट अब देखो पूरा डिला पड़ गया है और इसमें नोइस भी आ रहा है तो अभी सबसे पह सब्सक्राइब करना पड़ता है तो यह हो चुका है अब टाइट तो वेल्कम बैक टूम अधर ब्लोग ऐसार आई हो तुम लग बढ़िया होगे और हम सोच रहें कि अभी जो मोटगाड है वह हम लगवा ही लेते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा छिटे पड़ रहे हैं और अभी बारिस का जो सीजन है खतम हुआ ही नहीं है हमको लगी रहा था कि हम बहुत जल्दी खुलवा लिए हैं और खुलवाए भी थे इसी के लिए कि बहुत दसरा में रोला जमालें बट रोला क्या जमाएंगे भाई पूरा बारिस में किचड़ किचड़ जो मेरे पीछे बैटता था उसको तो पूरा कीचर लगता था और एक टैम तो ऐसा भी आ गया था कि भाई मेरे पीचे को बैटने को तयारे नहीं हम बस सोलो ही चल रहे थे रात में तो अभी सोच रहे हैं कि मोडगाट लगवा लेंगे उसके बाद मस्त जाएंगे राची कुछ दिन बेट करेंगे हां पूरी तरह जब लगे है कि हां बारी से फटम हो चुकी है तब वेदम प्रोपर फ्लानिंग के साथ जाके टेल टैडी लगवा लेंगे अपना मुडगाट बुखल लाएगा फिर मस्त रोला जमा सकते हैं और टेल टैडी राची में बहुत जोर रही है क्यों कि गुमला में तुम चल सकते हो बिना टेल टैडी का लेकिन राची में नहीं चल सकते हो अगर तुमको एक बार चेक लिया गया तो फिर चलान कटना ही कटना है तुमारा ऐसा सीन है गुमला में उतना चेकिंग को गएरा उतना टाइट नहीं है इसलिक लिए चल जाता है और य कुछ इसलिए हैं क्योंकि हम पहली बार कुछ नया ट्राई कर रहे हैं और उसमें मेरा थोड़ा बहुत दीख रहा है तो इसके लिए अंदर से थोड़ा सा सटिस्पेक्शन हमको मिल रहा है और बहुत ज्यादा सब्सक्राइबर बहुत कम लएगा बट मेरे लिए यह बहुत म को प्यार दे हैं बस वही लोगों हम किसी को आज तक लिंक नहीं भेज़े हैं क्योंकि मेरा में अभी तक उतना कॉन्फिडेंस नहीं आया है यहां तक यहां अपना जो करीबी हैं दोस्त उनको तक नहीं भेज़े हैं देख रोगाइस लेफ्ड में राइट में जो पेंड का सैडूर आता है ना इस रोड में तो पूरा पना को धग देता है पता है नीचलता है कि रोड में गढ़े हैं या नहीं है अगूर तुम ऐसे अंधे की तरह जाओ को न अभाई तुम को बहुत बढ़ा बड़ा पड़ता है अगर तुम राइड करते हो तो क्योंकि नया-nया रास्ता में तो यह सब चीजे धीया हो भागत रेगुलर कोई रास्ता में चल रहे हो तो तुमको बहुत अच्छी तरह से एडिया राता है कि कहा कहा पर गड़े हैं कहा कहा थोका बना हुआ है भाई देख रहे हो इतना चाया अधीक रहा है ना कि मेरा इंटी फोक वाला ग्लास लगा हुआ है हिलमेट में उसकी वज़े से और थोड़ा जो विजिविलिटी है वो मेरा ब्लोक हो जाता है अपना लास्ट सेल बचा हुआ है वह भी बिलिंग कर रहा है बट अभी हम भरवा आने से रहे किंकि अपने को करना है मायलेज टेस्ट इसका और नेस्ट वीडियो सायद से मायलेज टेस्ट पर होगा तो फिर देखना मजा आएगा तो देख लो भाई दिखने में तो काफी संदार लगती है विदावट मोडगाड बट भाई देख रहे हो हालत खतरनाक वा उसको कवर कर लो ताकि उसमें कीचर ना जाए अगर इसमें कीचर एक बार चला गया ना तो दूबारा तुम शीट नहीं खुल पाओगे फिर इसका पूरा जो लोग सिस्टम रहता है उसी को चेंज कराना पड़ागा तो यह सारी चीजों को ध्यान देना अब इसका लूक जो इसका टायर पीछे की तरफ दिखता है ना एकदम काफी संदार लगता है पीछे से मस्त एकदम सेक्सी वाला अर्शाच बताए तो भाई अगर मेरा बस में रहता ना तो हम इस बाइक को बस ऐसे ही राइड करते मतलब विदाव टेल टाइडी बड़ पहला काम तो इसका उपाए निकालें और तुम लोग बहुत सारा कमेंट कर रहे हो कि भाई एक्जस्ट लगवा एक्जस्ट लगवा तो भाई देखो बात कुछ ऐसा है कि अभी जो मेरा बाइक है पूरी तरह नया है मतलब जस्ट छे मेने कंबिट हुए हैं और अगर अभी हम एक्जस्ट यह है कि अगर इसमें एक्जस्ट लगवाते हैं तो मेबी इसका इंजन में थोड़ा बहुत इफेक्ट पड़ सकता है और वह थोड़ा सा रिस्की है बट देखते हैं दो महिने के अंदर में अगर मूड बना तो फिर लगवा लेंगे और जल्दी-जल्दी से वनके करा दो अगर वनके हो जाता है तो भाई हम जल्दी है लगवा लेंगे क्योंकि उसके बाद तो भाई क्या बोले हम सबसे लड़ सकते हैं घरवालों से भी लड़ सकते हैं बट अभी हम नहीं लड़ सकते हैं क्योंकि इन सारी चीजों से घरवालों का जो रिस्ता है ना दूर दूर सब्सक्राइब करते हो तो बहुत ज्यादा अंदर से मोटिवेशन मिलता है और कमेंट करने के लो तू रुक नहीं मत एकदम दबा दबा कमेंट करो और सारी चीजों को तुम बताओ कि क्या क्या चीजे तुमको जानना है क्या क्या चीजे तुमको देखना है हम सारी चीजों कवर अप करने की पूरी कोशिस करेंगे